आलू हम कॉले स्टोरेज से तीन दिन पहले लई लिए लेल आहसा भी ध्यान रखाम कि जोन बीज के उपचार करब उख्रा कॉले स्टोरेज से तीन दिन लेला के बाद बैया तीन दिन ये कहली हैं सिकोले स्टोरेज में 10 से 15 डिगरी सेल्सियस में आलू रखल रहाई छाई आउकरा निकाल भाई तैं यहां तीस से 32 डिगरी सेल्सियस गर्मी मिल जाई चाई तो एक आरान यहां के बाता बरन में थूरा रह जताई आलू तो यसे उपचार करला के बाद या रूपे के बाद सरता ही ना एक कठा में जे है 35-40 किलो अलू अगर लगा यह तो हम 10 किलो आलू के उपचार करके बता देए था थी ओके बाद जितना कठा अलू रूपे की होए तो ही हिसाब से आहां सब उपचार कर ले है दीदी इम 45 फंफूदी नासक जेह दवा इता है सजहना जिना जीदी हाहां भाईया एहे दवा इंचिल काव अलू में कर रहीछ दवा मिलाबे के लेल दास्ताना के भी जरूरत लोग और दावा के लेल खप्ञ प्रशन के एकर्शन does 10 कजी आलू बीज के लेल, 10 लिटर पानी के भी जरूरी हो या, गवार पानी के गोल बनावे के लेल, एक बरा बर्तन के भी जरूरी हो या, एक जूट के बोरा के भी जरूरी हो या, जेकी यहां है, दी दी, हम अब 10 लिटर पानी यही में डाल दाली है, तो 10 लिटर पानी के मेल यह में 5 गराम आटा इछाई माचीश के खपा में चोटा वाला हाई तेगरां चार बार रखवाई तबीस गराम डाले लाई ha अब हमी पाँच गराम एक बार डाल दाल्या दिदी एसे चार बार चार खपा डाल देली 20 गराम होगगे ले दीडी एक किलो बीज में एक लिटर पानी और दू गराम दवा पर लए समझ गे लिना दीडी अब एमें हम एकरा मिला करके और बीज डाला ठीखते न n देखो दीडी आई तरह के अंकूरित बीज के उफचार में न लाबे के हाई अगर अई तरह के बीज के उपचार करवाई तो उपचार करईत समय में एकर अखुवा तूड़ जता है और जनमेशन न होए अब दिधी 200 किलो आलू एमें हम डाल दें अब न दिधी एकरा 20 मिनट तक यही तरह से छोड़ दे वेला है उपचार के कोई भी काम छाया में ही करेके हैं और 20 मिनट के बाद यह है बोरा प्रेकरा रख लेगे 20 मिनट के बाद यह आलू के निकाला के बाद आलू बीज के निकाला के बाद एमें एक बार 10 किलो और दूसरा आलू बीज भी उपचार कर सकाई छी थी दिए अखरा बाद यह है दू बार के बाद एक दवा में दूसरा बाद ना दूसरा बाद तेसरा बार उपचार ना करना त्यार केल बीज मिनट पो गे अब एक रहा बोरा पर निकाल रहा है अलु बीज के शायदार जगह में ही सुखावेला है और आलु पर आलु न रहे हैं और एक से दू हंता एक रख शायदार जगह पर बराबेला है और एकाद बार हो सके तो और चला देखा दुटरा कि जहें अच्छा तरह से शुख जाय के बाद एक रावाद स्खेज में लगाते हैं इउपाय कहला से बजार में आलु के भैलु अधी बढ़ जाईचे तरह से उप जाय लालु अगला बार बीज में भी उपियोग हो सकाईचे झालु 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 में लाद टॉटरा